हाई दोस्तो मैं सोनिया thepackersmovers.com से आज मैं आपको बताऊंगी कि जब हम घर शिफ्ट करते हैं तो moving insurance लेना आवशक क्यूं है हम चाहें कोई भी काम करें हर काम में कुछ न कुछ risk involved होता है ऐसे ही home shifting में भी समान तूटने, खराब होने या खोने का डर होता है ऐसे मनुखसान की भरपाई की जिम्मेदारी के लिए moving insurance लिया जाता है हम में से बहुत से लोग सोचते हैं कि हमारा घरे लुसमान सुरक्षित है क्यूंकि हमारे packers और movers ने हमारी चीजों को सुरक्षित रूप से वित्रित करने का वादा किया है यह ठीक वही वक्त है जहां हम गलत हैं क्योंकि कोई भी packers और movers यह transit company इन ट्रांजिट डेमेज के लिए coverage प्रदान नहीं करती है आप या तो समाने बीमा कंपनियों से moving insurance ले सकते हैं या फिर उसी movers packers company से जिससे आपने हाईर किया है insurance दो तरह के होते हैं एक all inclusive जो shifting के शुरुआज से लेकर अंत तक मानने होता है और दूसरा in transit moving insurance जो सरिफ goods की transportation के time मानने होता है moving insurance की राशी कुल समान की कीमत की दो से तीन प्रतीशत होती है transit insurance policy एक छोटी अवदी की policy है जिसमें coverage उस समय से शुरू होता है जब आपका समान transit के लिए policy में mention इस्थान को छोड़ देता है इन transit समय के लिए और अंतिन स्थान तक समान वित्रित होने तक शामिल होता है जिसका policy में उलेक किया गया है तो अगर आप भी अपनी home shifting के लिए कोई ऐसी company डून रहे हैं जो moving insurance देती हो तो आज ही call कीजिए thepackersmovers.com पर और पाईए verified moving companies जो moving insurance के सुविधा भी देती हो